हेलो स्टूडेंट, आज इस वीडियो में आपको हम Megasporogenesis यानी कि दीर्घ बीजाणु जनन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि आपने माइक्रोस्पोरोजेनेसिस लास्ट वीडियो में देखा था, अब इसी का ये सेकंड, ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि बोर्ड में आपको मिलता है। ठीक है, एक्चुअली में megasporogenesis is a process in which development of female gametophyte and inside of female gametophyte formation of female gamete known as egg cell. तो दीर्घ बीजाणु जनन वो प्रक्रिया है जिसमें मादा युग्मक का निर्माण होता है और मादा युग्मकोद्भिद के रूप में इसका डेवलपमेंट या विकास पूरा होता है। ठीक है, क्लियर, लेट्स स्टार्ट। देखिए, जैसा कि अगर हम <clears throat> Megasporogenesis की बात करते हैं तो ये जो प्रोसेस है वो किसमें होती है, ओव्यूल में। अगर हम ओव्यूल की बात करते हैं तो ओव्यूल में first time only two region show होते हैं, जिसमें आउटर मोस्ट रीजन क्या कहलाता है, एपिडर्मिस, और इनर मोस्ट रीजन क्या होता है, parenchymatous cell. Only two region are expose in beginning of development of ovule, right. Ovule के स्टार्टिंग में जो रीजन्स हैं वो ओनली टू, ठीक है, डेवलप होते हैं। इनसाइड क्या होता है, पैरेंट मृदुतक कोशिकाओं का बना हुआ स्तर होता है और बाहर की तरफ क्या होती है, एपिडर्मिस, राइट। अब देखिए, जैसे माइक्रोस्पोरोजेनेसिस में था उसी तरह से क्या है, जो पैरेन्काइमा की सेल्स हैं उनमें से कोई एक सेल क्या होती है, फुल्ली मैच्योर्ड हो जाती है, और फुल्ली मैच्योर्ड होने पर अब हम इसको क्या बोलते हैं, आर्ची स्पोरियल सेल। जैसा कि आपको मालूम ही है, ये तीन पॉइंट पर डिफरेंट होती है। नंबर वन, साइज इसका इंक्रीज कर जाता है, न्यूक्लियस मैच्योर्ड होता है, और जो प्रोटोप्लाज्म है वो कैसा होता है, ग्रैनुलर होता है। ठीक, ये आपका सेम चीज़ किससे रिलेटेड है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस से। अब देखिए, इसमें जो फर्स्ट डिवीजन है वो आपका होता है पेरिक्लाइनल, जिसको रेडियल डिवीजन कहते हैं। अब रेडियल डिवीजन में क्या होगा, देखो एक सेल अप साइड बनेगी, एक cell down side. Upper cell को हम लोग क्या बोलेंगे, प्राइमरी पैराइटल सेल, और लोअर साइड को क्या बोलेंगे, स्पोरोजिनस सेल। ठीक है, क्लियर। अब देखिए, जो इसमें पैराइटल सेल है इसका यूज़ नहीं होता है, यानी कि यहाँ पर कोई भी कवरिंग नहीं बनती है। इस कारण जो ये पैराइटल सेल है वो कुछ समय के बाद क्या होती है, डीजनरेट कर जाती है, यानी कि नष्ट हो जाती है। तो इसकी जो पैराइटल सेल है वो कुछ समय के बाद क्या होती है, नष्ट हो जाती है, डीजनरेट कर जाती है। बट जो स्पोरोजिनस सेल है ये मैच्योर होकर मेगा स्पोर मदर सेल में कन्वर्ट हो जाती है। मेगा स्पोर मदर सेल जो है इसमें क्या होती है, कन्वर्ट हो जाती है। अब जो मेगा स्पोर मदर सेल है इसमें क्या होता है, मियोसिस डिवीजन। और मियोसिस डिवीजन की प्रोसेस आपको मालूम ही है, mother cell divide twice and form four daughter cell. तो यहाँ पर ये जो मेगा स्पोर मदर सेल है, जब इसमें मियोसिस डिवीजन होता है तो इस डिवीजन में कितने, one two three four, four mega spores form होते हैं। लेकिन इसका जो पैटर्न है वो लाइनियर होता है, यानी कि ये जो मेगा स्पोर होते हैं वो पंक्ति के रूप में होते हैं, ऊपर से नीचे। अब जैसा कि आपको मालूम ही है कि मेगा स्पोर मदर सेल का नेचर क्या होता है, टू एन। लेकिन जब इसमें मियोसिस डिवीजन हुआ तो मियोसिस डिवीजन से क्या बने, फोर मेगा स्पोर, जो कि लाइनियर पैटर्न पर होते हैं, और इसमें क्रोमोसोम नंबर हो जाएंगे जस्ट हाफ, यानी कि एन। क्लियर हो गई बात। अब देखो जो फोर मेगा स्पोर हैं इनमें से तीन यानी कि three mega spores after some time degenerate. जो, जो अपर थ्री हैं वो क्या होते हैं, देखो डीजनरेट हो जाते हैं, यानी कि इनका फ्यूचर में कोई वर्क नहीं होता। लेकिन लोअर मोस्ट ये आपका क्या होगा, फंक्शनल मेगा स्पोर, यानी कि क्रियात्मक दीर्घ बीजाणु। तो ये जो फंक्शनल मेगा स्पोर है यही आपका इन फ्यूचर फीमेल गैमेटोफाइट के निर्माण में क्या होता है, यूज होता है। आई बात समझ में। अब ये जो मेगा स्पोर है अगर हम इसको इंडिविजुअली बाहर देखें तो देखो यहाँ पर मैंने एक अलग से एक डायग्राम शो किया है, फंक्शनल मेगा स्पोर। अब ये जो मेगा स्पोर है ये जितनी भी पैरेन्काइमा सेल्स हैं, ठीक, जितनी भी पैरेन्काइमा सेल्स हैं उनसे न्यूट्रिशन क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। और जैसे जैसे न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करता है वैसे वैसे क्या है, इसका साइज़ जो है वो इंक्रीज़ करता है। और साइज़ के इंक्रीज़ करने के साथ साथ इसका जो न्यूक्लियस है वो डिवाइड होता है, ठीक है। तो फर्स्ट एनडी, एनडी मतलब nuclear division, first nuclear division के बाद कितने बनेंगे, दो। सेकंड न्यूक्लियर डिवीजन के बाद दो से कितने बनेंगे, चार, ठीक। अब जो पहला डिवीजन होगा उसमें एक न्यूक्लियस अप साइड पे, एक न्यूक्लियस डाउन साइड पे। अब अपर वाला न्यूक्लियस एक से दो में, लोअर वाला एक से दो में। इसी तरह से थर्ड न्यूक्लियर डिवीजन में क्या होगा, अपर वाले टू हो जाएंगे फोर, लोअर वाले टू हो जाएंगे फोर, यानी कि टोटल कितने हो गए, एट।
तो फर्स्ट डिवीजन में टू न्यूक्लियाई, सेकंड में आपके फोर और थर्ड में कितने हो जाएंगे, एट। तो कभी-कभी बोर्ड में क्वेश्चन भी आ जाता है कि जो टिपिकल एम्ब्रियो सैक है उसमें कितने न्यूक्लियस होते हैं, तो उसका आंसर आपकी समझ में आ गया होगा कितने होंगे, एट न्यूक्लियाई, राइट। अब जो अपर एंड लोअर साइड पे ये जो एट न्यूक्लियस हैं, इनमें से अपर साइड का वन और लोअर साइड का वन ये माइग्रेट करके कहाँ आ जाते हैं, मिड रीजन पे। और यहाँ पर ये मिड रीजन पर आने पर <clears throat> किसको बनाते हैं, पोलर न्यूक्लियाई को। अपर के जो थ्री हैं ये मॉडिफाइड हो जाते हैं एंटीपोडल सेल्स में, जिनके नंबर होते हैं थ्री। लोअर के जो थ्री बचे उनमें से टू मॉडिफाइड हो जाते हैं सिनर्जिड सेल में, जिनके नंबर होते हैं टू, और एक होता है फीमेल गैमीट जो कहलाता है एक्सेल। क्लियर। अगर हम एक्सेल और सिनर्जिड सेल दोनों को कंबाइंडली, ठीक, लेबल करें तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एग एपरेटस, राइट। ये जो एग एपरेटस है यही आपका मेन फर्टाइल पार्ट होता है जो आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ठीक है, न्यू आप कह सकते हैं एम्ब्रियो या जायगोट को फॉर्म करता है। क्लियर। अब देखो, अगर हम <clears throat> इस पूरे स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये आपका क्या कहलाता है, एम्ब्रियो सैक, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फीमेल गैमीटोफाइट। क्लियर। अब देखो ये जो फीमेल गैमीटोफाइट है ये बन कहाँ रहा है, ओव्यूल में। तो यहाँ पर आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि जो एम्ब्रियो सैक है उसके प्रोटेक्शन के लिए और क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक टिपिकल ओव्यूल का जो स्ट्रक्चर है उसको भी इसी के पॉइंट पर समझ लेना होगा। ये जो ओव्यूल स्ट्रक्चर है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम में इंडिविजुअली पूछा जाता है, तो इसके पॉइंट्स को भी ध्यान से आप समझ सकते हैं। देखिए सबसे बीच में आपका अभी आपने देखा ही एम्ब्रियो सैक हो जाएगा, इसको दूसरे लैंग्वेज में क्या बोलेंगे, फीमेल गैमीटोफाइट, राइट। अब देखो ये जो एम्ब्रियो सैक है, इस एम्ब्रियो सैक के सराउंडिंग जो पैरेन्काइमेटस सेल्स का जो एरिया है that is न्यूसिलस। और न्यूसिलस आप, आप, अ, पहले ही समझ गए थे, न्यूसिलस में जितनी भी पैरेन्काइमा सेल्स होती हैं वो मेगा स्पोर को न्यूट्रिशन देती हैं, जिससे मेगा स्पोर क्या करता है, डेवलप करता है। न्यूसिलस के surrounding two layer, one two, one two, two layer protective covering होती है जो कहलाती है क्या, इंटेगुमेंट्स। ये एक प्रकार के प्रोटेक्टिव कह सकते हैं सुरक्षात्मक कवच होते हैं, और इनके नंबर्स कितने होते हैं, टू।
क्लियर? लेकिन ये जो कवच हैं वो एम्ब्रियो सैक को चारों तरफ से तो कवर्ड करते हैं, लेकिन एक साइड पर ये क्या होते हैं, इमैच्योर हो जाते हैं। और इमैच्योर होने पे यहाँ पर एक पैसेज बन जाता है, एक छिद्र बन जाता है, एक पोर बन जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, माइक्रोपाइल। आफ्टर पॉलिनेशन जो माइक्रोस्पोर होते हैं उनकी जो पॉलन ट्यूब है वो इसी पॉइंट से क्या होती है, एम्ब्रियो सैक में एंटर करती है, राइट। अब देखो जो इंटेगुमेंट हैं इन्हीं के साइड से एक स्टाक, एक स्टाक, ठीक है, डेवलप होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं फनिकिल। और ये जो फनिकिल है ये ओव्यूल को किससे, थैलेमस से, यानी कि पुष्पासन से क्या करती है, जोड़ती है। इसके इनसाइड ये जो पार्ट आप देख रहे हैं इसको हम बोलते हैं कंडक्टिव स्ट्रैंड, यानी कि जाइलम एंड फ्लोएम इसमें पाए जाते हैं। और जो भी ओव्यूल के लिए मेन आपके minerals, food materials, nutritive substance, जो भी चीज़ें होती हैं वो इसी के द्वारा कंडक्ट होती हैं, राइट। ये जो फनिकिल है वो इंटेगुमेंट से जिस प्लेस पर जुड़ता है वहाँ पर एक छोटी सी नॉच, एक प्रकार का क्लेफ्ट होता है, खांच, ठीक, बन जाती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, हाइलम। तो इस तरह से ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ये आपका टिपिकल ओव्यूल स्ट्रक्चर कहलाता है। एक पॉइंट और है, जो इंटेगुमेंट होते हैं इनका जो जर्मिनेशन एंड है, ये देखो, जो इनका जर्मिनेशन एंड, जर्मिनेशन एंड का मतलब है जहाँ से ये उत्पन्न हुए, जिस प्लेस से ये उत्पन्न हुए, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, चलाजा। तो यहाँ पर माइक्रोपाइल एंड चलाजा ये दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन पर होते हैं, और फनिकिल जो होता है वो साइड में होता है, राइट। तो ये जो स्पेशलिटी है ये आपकी टिपिकल ओव्यूल स्ट्रक्चर के रूप में मानी जाती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, anatropous ovule, anatropous, P O U S, anatropous ovule. ये टिपिकल ओव्यूल यानी कि प्रारूपिक बीजांड के रूप में भी जानी जाती है, और इसको प्रारूपिक या टिपिकल इसलिए बोलते हैं क्योंकि जितने भी फ्लावरिंग एंजियोस्पर्मिक प्लांट हैं उनमें से 80% जो प्लांट हैं, ठीक है, वो इसी ओव्यूल को शो करते हैं, राइट। तो इस तरह से आपका ये जो टॉपिक है इसमें आपका एक तो development of female gametophyte point है। Development of female gametophyte, gametophyte में आपको इतने डायग्राम जो है वो शो करने पड़ेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 डायग्राम आपको फीमेल डेवलपमेंट, अ, के डेवलपमेंट के लिए क्या है आपको याद रखने पड़ेंगे। आप चाहें तो इसी वीडियो से डायग्राम को ड्रा कर सकते हैं। उसके बाद आपका नेक्स्ट जो पॉइंट आता है इसमें वो आपका क्या आता है, ओव्यूल स्ट्रक्चर।
ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी टू मार्क्स में आपको मिलता है। क्लियर? तो आज के वीडियो में आपको ये मैंने टॉपिक जो बताया है, ये माइक्रोस्पोरोजेनेसिस के बाद नेक्स्ट टॉपिक है Megasporogenesis, राइट? क्लियर? तो ध्यान से इसको समझिए। अगर कोई भी आपको चीज़ ना समझ में आई हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। Okay, thank you.